नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel online and offline Gyan में। दोस्तों एक और बहुत ही शानदार अपडेट आप लोगों के लिए आ रही है। इसरो आप लोग जानते हैं, बताने की ज़रूरत नहीं है किस तरीके का विभाग है। इसने भी आप लोगों के लिए एक और नोटिस जारी कर दिया है जो अभी एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में आया है। 27 तारीख से आप लोगों को इसकी वैकेंसीज देखने को मिल जाएगी। डिप्लोमा आईटीआई वाले बच्चों को मौका दिया है, यहाँ पर पोस्ट भी मेंशन कर दी है। 145 के आसपास जो है आईटीआई वाले बच्चों की वैकेंसीज Technician B में जो है यहाँ पर निकाली है। मैं दोबारा से बता दूँ, 27 तारीख से इसका फॉर्म चालू होगा। इन्होंने शॉर्ट नोटिस में जो आप लोगों को न्यूज़पेपर में या फिर एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में दिख जाता है, उसमें 27 तारीख की डेट मेंशन करके दे रखी है। इसका एग्ज़ाम सेंटर कहाँ होगा, यहीं पर होगा जहाँ की वैकेंसी निकली है, या फिर अभी हाल ही में आपने देखा होगा एक वैकेंसी निकली थी इसरो की जिसमें मल्टीपल सेंटर्स दे रखे थे, क्या उसकी तरह सेंटर दिए जाएंगे? ये सारी क्लैरिटी पहले से देना पॉसिबल नहीं है। ये क्लैरिटी आप लोगों को फुल नोटिफिकेशन जो 27 तारीख या फिर, अ, उससे पहले आप लोगों को देखने को मिलेगा, उसमें आप लोगों को जानकारी इसकी मिल जाएगी। तो इसके लिए आप लोग पेशेंस रखना। अभी जस्ट मुझे आप लोगों को अवगत करवाना है कि भैया इसरो की फिर से आप लोगों के लिए वैकेंसी आ, आ गई है। बी रेडी, प्रिपेयर रखिए अपने आप को। और इसरो में हमारे Hand Written Notes बहुत ही ज़्यादा काम आए थे Fitter Turner Machinist के लिए, ED के लिए, तो उसका भी आप लोग यूटिलाइजेशन कर लेना अगर आपने पहले ले रखे हैं तो। नहीं लिए तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो यहाँ पर अगर बात करें तो मैं आईटीआई पर ही ज़्यादा फोकस करूँगा। तो हम लोग आते हैं पहले Technician B पर। अभी देखो ट्रेड इन्होंने मेंशन नहीं की है, लेकिन आप जानते हैं इसरो Fitter को भी मौका देता है, Turner को भी देता है, मशीनिस्ट को भी देता है, इलेक्ट्रिशियन को भी देता है, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक को भी देता है, प्लम्बर को भी देता है, कारपेंटर को भी देता है। लेकिन जो नोटिस आएगा उसमें किस किस को देगा ये सारी क्लैरिटी पहले से बताना, जब तक नोटिफिकेशन में ना मेंशन हो पता नहीं चल पाएगा। तो पेशेंस आप लोग रख, रख लेना इसके लिए, ठीक है। तो यहाँ पर 142 पोस्ट आप लोगों के लिए Technician B की रहेगी, जिसमें टेंथ प्लस आईटीआई या फिर एनटीसी, ठीक है, या फिर आप लोगों का एनएससी होना चाहिए और एनसीवीटी इन्होंने मांगा है, तब जाके आप लोग अप्लाई कर पाएंगे। 18 से 35 साल एज का क्राइटेरिया रहेगा, एज में भी किसी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं रहेगी। उसके बाद अगर यहाँ पर बात करें पे लेवल मैट्रिक्स की, तो लेवल 3 के हिसाब से आपको पे आउट दिया जाएगा। उसके बाद ड्राफ्ट्समैन बी की वैकेंसी भी इसी में ही इंक्लूड करके दी जाएगी। तो इसका डिस्कशन आप लोगों को जो है ये करके देंगे हम लोग जब इसकी वैकेंसीज का आप लोगों के लिए ऑफिशियल नोटिस आ जाएगा।
उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को फायरमैन की तीन पोस्ट, कुक की चार पोस्ट, लाइट व्हीकल ड्राइवर की छः पोस्ट और हैवी व्हीकल ड्राइवर की दो पोस्ट, इनकी क्वालिफिकेशन आप लोगों के सामने है। इसमें कुछ एक्सपीरियंस रखे हुए हैं, लेकिन हमारे आईटीआई वाले बच्चों के लिए किसी भी प्रकार का एक्सपीरियंस नहीं है। ओनली टेंथ प्लस आईटीआई के बेस पे वो बच्चा जो है फॉर्म फिल कर पाएगा। तो इसके लिए आप लोग पेशेंस रखें। आप देख सकते हैं सत्ताईस तारीख की डेट दे रखी है, तो थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। हो सकता है छब्बीस को नोटिस आ जाए या फिर सत्ताईस को ही आए, तो इसकी जानकारी आप लोगों को मिल जाएगी। आपने देखा होगा मॉर्निंग में आप लोगों के लिए एक मैं वैकेंसी इसकी अपडेट लेकर आया था, वो परमानेंट नौकरी आप लोगों के लिए निकली है, तो उसका भी अभी आठ बजे आप लोगों के लिए फॉर्म चालू हो जाएगा। पहले फॉर्म को अच्छे तरीके से देख लेना और फिर जाके आप लोग उसका फॉर्म फिल करना। उसके एग्ज़ाम सेंटर मल्टीपल आप लोगों को सिटीज़ में देखने को मिल रहे हैं, ऐसा नहीं कि पर्टिकुलर वहीं पर जाकर आप लोगों को उसका एग्ज़ाम देना होगा जहाँ पर वो उनका हेडक्वार्टर है या फिर ऑफिस है। ठीक है, बाकी इसरो की मुझे अपडेट देनी थी यार, क्योंकि one of the favourite job है जो मुझे लगती है कि बच्चों के लिए एक बहुत अच्छा जो है पायदान है। यहाँ पर जाकर बच्चे अपने करियर को आसानी से बना लेते हैं। इसके अलावा D R D O, B A R C जैसे जो डिपार्टमेंट है, एन पी सी एल जैसे जो डिपार्टमेंट्स है, अगर यहाँ पर बच्चा लगता है तो आप जानती हैं उसके करियर में कितना बड़ा एक बूस्ट आता है, उसका करियर आसानी से जो है आगे बढ़ जाता है मेहनत करने के बाद। आसानी से तो मैंने गलत बोल दिया। बाकी Telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप लोग ज्वाइन करना। उसके अलावा जो नोट्स हैं उसके भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। और हमारे यशवंत सर ने आपको पता ही है फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोगों को क्लासेस दी थी Fitter Turner Machinist की, वो लगा लेना। वो ऑलरेडी इसरो में वर्किंग है यशवंत सर हमारे, तो वो फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस आप लोग लगा सकते हैं, यूट्यूब पर ही आप लोगों को देखने को मिल जाएगी। ठीक है, बाकी धन्यवाद।